हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत आप सभी का अपने YouTube channel Ajeet technical classes में स्वागत करता हूं। आज हम लोग फिर से 10 most important MCQ question discuss करेंगे जो Fitter Turner Machinist के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जो कि कोई भी टेक्निकल एग्जाम हो उसमें बार-बार पूछे जाते हैं। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, नट की डायमेंशनें किसके अनुसार व्यक्त की जाती हैं? ऑप्शन में दिया है बोल्ट का हेड, बोल्ट का नॉमिनल डायमीटर, बोल्ट का कोर डायमीटर, बोल्ट का पिच डायमीटर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बोल्ट का नॉमिनल डायमीटर। जो नट होता है उसके डायमेंशन करने के लिए बोल्ट का नॉमिनल डायमीटर के अनुसार व्यक्त करते हैं, जो कि राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी सिलिंड्रिकल सरफेस पर स्क्रू थ्रेड बनाई जाती हैं। जो सिलिंड्रिकल कोई जॉब होता है उसमें थ्रेड किसके अनुसार बनाई जाती हैं? ऑप्शन में दिया है हेलिकल ग्रुप काट कर, we group काट कर, स्क्वायर ग्रुप काट कर, हाफ राउंड ग्रुप काट कर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हेलिकल ग्रुप काट कर। जो सिलिंड्रिकल जॉब होते हैं उसमें थ्रेड हेलिकल ग्रुप काट कर बनाई जाती हैं, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3 नंबर है, उस सबसे छोटे परिणाम को क्या कहते हैं जिसे किसी भी पैमाने द्वारा एकदम सही मापा जा सकता है? यानी कि जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट होते हैं जैसे steel rule, micrometer, vernier caliper, उससे जो कम से कम माप मापते हैं, जैसे स्टील रूल से मापते हैं 0.5 एम एम मापते हैं और माइक्रोमीटर से 0.01 एम एम मापते हैं कम से कम, तो इस परिणाम को क्या कहते हैं? ऑप्शन में क्या क्या दिया है? लीस्ट काउंट दिया है, स्मॉल काउंट दिया है, डिवाइस काउंट दिया है और दिया है पैरालैक्स काउंट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Least count. कोई भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है उससे कम से कम मापने के परिणाम को क्या कहते हैं? लीस्ट काउंट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्नैगिंग एक क्रिया है जिसका प्रयोग धातु को हटाने के लिए किया जाता है। ऑप्शन में दिया है फाइलिंग द्वारा, हेक्साइंग द्वारा, चीजलिंग द्वारा, ग्राइंडिंग द्वारा। तो ये जो क्रिया होती है ग्राइंडिंग क्रिया होती है, ग्राइंडिंग क्रिया द्वारा हटाया जाता है। जो स्नैगिंग होता है यह ढलाई की हुई जाब और फोर्जिंग वेल्डिंग की हुई जाब की सतह को ग्राइंडिंग करने के लिए प्रयोग किया जाता है। स्नैगिंग क्रिया जो होती है यह ढलाई की हुई जॉब, फोर्जिंग की हुई जॉब, वेल्डिंग की हुई जॉब की सतह को ग्राइंड करने के लिए स्नैगिंग क्रिया ग्राइंडिंग क्रिया के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी फ्लैट बास्टर्ड फाइल की दोनों साइडों पर होते हैं। ऑप्शन में दिया है कोई कट नहीं होता है, सिंगल कट होते हैं, डबल कट होते हैं, वेवी दांते होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डबल कट दांते होते हैं। जो बास्टर्ड फाइल होती है उसके दोनों तरफ या दोनों साइडों में डबल कट दांते कटे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार की गियर में दांते गियर के अक्ष से कोण में कटे होते हैं? ऑप्शन में दिया है spur gear, helical gear, bevel gear, worm gear. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Helical gear. इस पर क्या होता है, जो गियर होते हैं उसके अक्ष की कोण में कटा रहेगा तो हेलिकल गियर कहलाएगा। और यही पूछ लेता अगर दांते के गियर के दांते के अक्ष के समानांतर कटे होते हैं तो यहीं पास इसका राइट आंसर क्या हो जाता है? स्पर गियर हो जाता है। तो क्वेश्चन में क्या बोला था, गियर के अक्ष से कोण में कटे होते हैं दांते, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Helical gear. हेलिकल गियर में दांते जो होते हैं गियर में अक्ष की कोण में कटे होते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा हेलिकल गियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेक्सागोनल नट के ऊपरी भाग को कितने कोण पर चैम्फर किया जाता है? ऑप्शन में दिया है पचहत्तर डिग्री, साठ डिग्री, पैंतालीस डिग्री, पैंतीस डिग्री। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पैंतीस डिग्री। हेक्सागोनल नट के ऊपरी भाग को पैंतीस डिग्री के कोण पर चैम्फर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध अवस्था में एल्युमिनियम का प्रयोग इंजीनियरिंग कार्य के लिए नहीं किया जाता है क्योंकि ऑप्शन में दिया है यह ब्रिटल होता है, यह बहुत हल्का होता है, या महंगा होता है, इसमें स्ट्रेंथ की कमी होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें स्ट्रेंथ की कमी होती है। जो एल्युमिनियम धातु होता है हल्का तो होता है, लेकिन इंजीनियरिंग कार्य के लिए जब प्रयोग करते हैं तो उसमें क्या देखते हैं, स्ट्रेंथ की कमी होती है, इसलिए इसका प्रयोग नहीं करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध अवस्था में एल्युमिनियम का प्रयोग इंजीनियरिंग कार्य के लिए नहीं किया जाता क्योंकि ऑप्शन में दिया है यह ब्रिटल होता है, यह बहुत हल्का होता है, यह महंगा होता है, इसमें स्ट्रेंथ की कमी होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें स्ट्रेंथ की कमी होती है। एल्युमिनियम जो धातु होता है इसमें स्ट्रेंथ की कमी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाहरी लोड के एक्शन के अंतर्गत न टूटने वाला धातु का कौन सा गुण है? ऑप्शन में दिया है स्टीफनेस, स्ट्रेंथ, टफनेस, डक्टिलिटी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ का गुण जब होता है धातु में बाहरी लोड जब पड़ता है तो धातु नहीं टूटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से इलास्टिक डिफॉर्मेशन के लिए धातु की रेजिस्टेंस कौन सी है? ऑप्शन में दिया है डक्टिलिटी, स्ट्रेंथ और स्टीफनेस, टफनेस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्टीफनेस। इलास्टिक डिफॉर्मेशन धातु की रेजिस्टेंस कौन सी होती है? स्टीफनेस होती है। आज के लिए इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक, कमेंट एंड अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। और आप अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि दूसरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। हम इसी तरह के क्वेश्चन डेली लेकर आएंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।